Welcome back to bodybuilding TV guys, एक बार फिर से आपका स्वागत है bodybuilding TV पे। सो फाइनली Aravind SPARTACUS की क्या प्लेसिंग आई इसके बारे में जानेंगे दोस्तों। कौन से ग्रुप में थे वो, हैवी वेट कैटेगरी में और किस तरह की उनकी फिजिक थी, इसके बारे में पूरा देखेंगे दोस्तों इस वीडियो में। तो वीडियो आखिर तक जरूर देखना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि प्रो शो को कुछ ही घंटे बचे हैं दोस्तों, उसके अपडेट्स भी आने वाले हैं, इसके लिए सब्सक्राइब जरूर करो। और जो ब्लू कलर की, डार्क ब्लू कलर की ट्रंक्स में आप देख सकते हो ARVIND SPARTACUS back double bicep का पोज करते हुए काफ़ी ज़्यादा तगड़े लग रहे थे। लाइनअप काफ़ी ज़्यादा तगड़ा था दोस्तों। हैवी वेट कैटेगरी के ये सारे एथलीट एक से बढ़कर एक थे। ARVIND SPARTACUS की फिजिक मुझे कल के जैसी लगी, थोड़े ऑफ ही थे ARVIND SPARTACUS, इससे भी ज़्यादा अच्छे कंडीशन में हमने उनको देखा है। स्पेशली जो मेंस फिजिक क्लासिक में कम्पीट करते थे वो टाइम पे उनकी जो कंडीशन थी वो ज़्यादा, अ, निखर के आती थी, बट उन्होंने काफ़ी अच्छी फिजिक डिस्प्ले की। सबसे ज़्यादा साइज़ मुझे लगता है इस कैटेगरी में उनके पास था और, अ, हेवी वेट, वेट लेके आया और काफ़ी अच्छे लग रहे थे। अपर बॉडी काफ़ी अच्छी थी, लोअर बॉडी अभी भी ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं ARVIND SPARTACUS, और काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल उनके फिजिक में स्पेशली। और अगर अच्छी कंडीशन में आते थे तो आराम से जीत सकते थे इस शो को। बट जो, अ, गोल्ड मेडल जिन्होंने विन किया वो भी काफ़ी ज़्यादा वेल डिजर्विंग एथलीट थे। तो वीडियो पूरा देखना दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा आपको, क्योंकि एक से बेहतर ने एक एथलीट थे दोस्तों इस कैटेगरी में, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। और, अ, सारे एथलीट्स की जो मतलब सारे ग्रुप्स की जो, अ, मेडल्स है, जो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन है वो अभी से ही स्टार्ट कर दिया है, मतलब एंड में नहीं होने वाला है। और सारे ग्रुप्स के जो, अ, गोल्ड मेडल विनर रहेंगे उनकी, अ, लास्ट फाइनल में उनका बैटल होगा, और उसमें से जो जो, अ, तीन टॉप लोगों को प्रो कार्ड देंगे जजेस, उसके बारे में भी आने वाले अपडेट्स में दोस्तों हर वीडियो में अपडेट हम लेके आएंगे आपके लिए। तो मेक श्योर सब्सक्राइब जरूर करो दोस्तों वीडियो को और वीडियो को लाइक करो। जहाँ तक बात है प्लेसिंग्स की, तो ट्रंक नंबर ही, अ, कहते थे जजेस, और नाम सबके मुझे पता नहीं है टॉप फाइव के, बट, अ, दो एथलीट के मुझे नाम अच्छे से पता है, सुमित गिल सर और, अ, साथ में ARVIND SPARTACUS सर, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा तगड़े थे। फिफ्थ प्लेस जिन्होंने हासिल किया, अ, आप देख सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में, उनका नाम अगर आपको पता हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। जिन जिन एथलीट के बारे में मुझे मेरा नाम, मुझे उनका नाम पता नहीं, अगर आप उनको पहचानते हो तो कमेंट बॉक्स में उनका नाम जरूर लिखना दोस्तों, मैं जानना चाहूँगा। नेक्स्ट जो फोर्थ प्लेसिंग हासिल की उनका नाम है सुमित गिल, और वो कल क्लासिक फिजिक डिवीजन में भी खेले थे, वहाँ पे भी फर्स्ट कॉल आउट में आए हैं, तो वहाँ पे उनकी प्लेसिंग हायर हो सकती है, बट यहाँ इस कैटेगरी में इस ग्रुप में भी उनको मेडल मिला है दोस्तों, फोर्थ प्लेसिंग मिली और काफ़ी ज़बरदस्त फिजिक थी उनकी। स्पेशली साइज़ उतना ज़्यादा ह्यूज नहीं था बड़े, अ, बॉडी बिल्डर्स से, बट, अ, कंडीशन काफ़ी अच्छी थी, इस वजह से उनको टॉप फाइव में जगह मिली और काफ़ी अच्छी प्लेसिंग आप देख सकते हैं। Fan favourite athlete ARVIND SPARTACUS आए हैं, इसका मतलब थर्ड प्लेसिंग उन्हों-, इन्होंने सिक्योर की ARVIND SPARTACUS ने। और, अ, अभी फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि जो amateur olympia में वो आया और उनको फर्स्ट टाइम देखा गया है, मतलब प्लेसिंग मिली है, फर्स्ट कॉल आउट में आए हैं। मेंस फिजिक में जब भी आते थे तब उनको इग्नोर किया जाता था, तो इससे समझ में आता है कि उनकी आइडियल जो, अ, फिजिक है वो इसी कैटेगरी के लिए बनी है और बॉडी बिल्डिंग में वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल उनकी फिजिक में, काफ़ी अच्छा साइज़ है। प्रॉब्लम बस थी कंडीशन के साथ, साइज़ में तो सबसे अच्छे थे, बस कंडीशन उतनी अच्छी नहीं थी। अगर कंडीशन अच्छी लेके आए तो आराम से गोल्ड मेडल जीत सकते हैं और नेक्स्ट ईयर प्रो कार्ड भी जीते शायद, देखना पड़ेगा। बट बेस्ट विशेष मेरी है uh, Aravind SPARTACUS के साथ कि उनको मिला प्राइज़ इस बार और uh, बहुत बड़ी बात उनके लिए भी स्पेशली। और काफ़ी अच्छा लाइनअप था, तगड़ा लाइनअप था और फर्स्ट प्लेसिंग जिन्होंने हासिल की दोस्तों उनकी फिजिक काफ़ी ज़्यादा तगड़ी थी और ARVIND SPARTACUS के साथ उनकी काफ़ी ज़्यादा मतलब बैटल हुआ, कंपेरिजन हुआ, बट ये वेल डिजर्विंग एथलीट थे। स्पेशली जो लोअर बॉडी उनकी काफ़ी ज़्यादा वेल डिफाइंड थी, क्वाड्स में सेपरेशन, डीप सेपरेशन दिखते दिखते थे, लाइंस काफ़ी ज़्यादा विजिबल थी उनकी फिजिक में, मसल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। और यही था दोस्तों इस हैवी वेट कैटेगरी के रिजल्ट। आपको कैसे लगे दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए आपके थॉट विचार इस कैटेगरी के बारे में। आने वाले हर एक अपडेट के लिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, लाइक करो दोस्तों इस वीडियो को। Thank you for watching.